नमस्कार, मैं Rahul Parcha Bhartiya अखिल भारतीय परिवार पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष आज फिर आप लोगों के बीच में आया हूं। दोस्तों, अभी कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जहां पर मैंने बताया था कि कौन सी सीट रिजर्व हुई, कौन सी ओबीसी हुई, कौन सी जनरल हुई। तो सीटों का जो फेरबदल हुआ है इस बार चुनाव में प्रधानी के, ये फेरबदल के विरोध में अजय कुमार जी ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में एक केस दर्ज किया है कि भाई ये सीटों का जो फेरबदल हुआ है वो सही नहीं हुआ है, किस आधार पर हुआ है, लोग इससे शायद रुष्ट हैं, नाराज़ हैं। आ, कुछ विरोध प्रदर्शन भी हुआ है इसके ख़िलाफ़। अभी इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 15 मार्च को इस पर सुनवाई होगी इस केस पर, और बहुत सारे लोगों ने इस पर अपनी आपत्ति दर्ज की है। आपत्ति गलत के ख़िलाफ़ होनी ही चाहिए, विरोध भी होना चाहिए। विरोध करना हमारा अधिकार है जो हमें संविधान ने दिया है, और इस संविधान के द्वारा जो हमें अधिकार दिए गए हैं उसका हम पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे लग रहा है कि सरकार की गलत नीतियों के वजह से इलेक्शन में भी कुछ देरी हुई है, इलेक्शन पहले हो जाने चाहिए थे ग्राम प्रधान के, और ये शायद अब आ, सही कर पाएंगे, क्योंकि आ, जो फैसले अभी सरकार ले रही है वो ना तो देश हित में लग रहे हैं, ना ही गांव के हित में लग रहे हैं। इलेक्शन निष्पक्ष होने चाहिए, और मुझे लग रहा है कि कुछ गड़बड़ी भी हुई है, ऐसा कहा गया है उस याचिका में। तो आप लोग भी उस पर निगाह बनाए रखें। अगर आपको लगता है कि आपके यहाँ भी ऐसा कुछ फैसला लिया गया है, सीटों का आवंटन या सीटों को जो डिक्लेयर हुई हैं वो गलत हुई हैं, तो आप भी अपना विरोध दर्ज करा सकते हैं। मुझे लगता है कि आज के लिए इतना काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत।